नमस्कार, आप देख रहे हैं dtv bharat, आपके साथ मैं हूं शर्मिला चौहान। बिहार में मंत्रिमंडल का विस्तार होते ही सियासी घमासान शुरू हो चुका है। बता दें कि बिहार सरकार के 18 मंत्रियों पर आपराधिक मामले का खुलासा हुआ, जिसके बाद विपक्षी दलों ने हंगामा शुरू कर दिया। लेकिन जब बिहार के मुखिया से इसके बारे में सवाल पूछा गया तो उन्होंने क्या कहा, जरा इसे सुनिए।
जी, गुड गवर्नेंस की बात कही जाती है, लेकिन 18 मंत्रियों पे आपराधिक मामले हैं।
ये हमको नहीं पता है भाई, अपराधी आप लोग ना देखिएगा किस पर क्या मामला है, वो तो पूरा देखिए, कोई इलेक्ट होकर के आया है, हमने नहीं देखा, नहीं देखा। अगर ऐसी बात होगी तो हमको भी जरा बताइएगा, हमको भी जानकारी दीजिएगा। ऐसा तो कुछ नहीं लग रहा है कोई सर, राज्य में धान।
तो बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar को उनके नए नवेले मंत्रियों के इतिहास के बारे में कोई जानकारी ही नहीं है। वो कहते हैं कि यदि आपको कोई जानकारी मिले तो मुझे बताइएगा। हम आपको बता दें कि बिहार सरकार के 18 मंत्रियों पर आपराधिक मामले का खुलासा हुआ है। सभी मंत्रियों ने अपने शपथ पत्र पर आपराधिक मामलों की पुष्टि की है। तो इसके साथ ही हम आपको बता दें कि बसपा के एकमात्र विधायक यानी जमा खान को जब जेडीयू ने अपने पाले में किया और फिर जमा खान को मंत्री भी बना दिया गया, तो जमा खान पे आर्म्स एक्ट के अलावा मर्डर की कोशिश के अलावा कई मामले दर्ज है। और उसके साथ ही सुशांत सिंह राजपूत के बड़े भाई नीरज बबलू पर भी आर्म्स एक्ट के मामले दर्ज हैं। यदि हम बात करें एकमात्र महिला मंत्री की यानी लेसी सिंह की, तो उन पे भी कई आपराधिक मामले दर्ज है। और ऐसे ही 18 मंत्री यानी बिहार सरकार के 18 मंत्रियों पर आपराधिक मामले दर्ज हैं। और अचंभे की बात यह है कि बिहार के मुखिया को इनके इतिहास के बारे में कुछ पता ही नहीं है। मुख्यमंत्री का इतना बयान आना ही था कि इसके बाद विपक्षी दलों ने हंगामा शुरू कर दिया। सबसे पहले नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav ने मुख्यमंत्री पर हमला बोलते हुए ट्वीट किया है। tejashwi yadav ने ट्वीट किया कि बिहार के महान कुर्सीवादी मुख्यमंत्री को पता ही नहीं है कि उनके मंत्रिमंडल में शामिल 18 मंत्रियों के खिलाफ हत्या, लूट, भ्रष्टाचार, यौन शोषण, आर्म्स एक्ट, चोरी, जालसाजी, धोखाधड़ी जैसे आपराधिक गंभीर मामले दर्ज हैं। क्या इतने भोले-भाले मुख्यमंत्री को कुर्सी पर बने रहने का नैतिक अधिकार है? तो tejashwi yadav ने ट्वीट कर बिहार के मुखिया यानी nitish kumar पर हमला बोला है। nitish kumar को उन्होंने भोला भाला मुखिया बताते हुए कहा है कि क्या आपको इस कुर्सी पे रहने का अधिकार है। हम आपको बता दें कि लगातार कई दिनों से नेता प्रतिपक्ष nitish kumar पर निशाना साधते नजर आ रहे हैं और उन्हें कुर्सी छोड़ने की बार-बार बात कर रहे हैं। और ऐसे में अब देखना यह है कि नेता प्रतिपक्ष के इस ट्वीट के बाद क्या कुछ रिएक्शन आता है सत्ता पक्ष के नेताओं का। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही, लेकिन देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए dtv bharat.